आज मैं बात करना चाहता हूँ प्लूकोस टॉलरेंस टेस्ट की इसकी बात करने के लिए हम चलते हैं पालनपूर में जहां पर मादवबक का क्लीनिक समालते हुए डॉक्टर दर्शन जोशी बहुत बढ़िया तरीके से डाइबिटीस के पेशिट को डाइबिटीस रिवर्स क करके जीटीडी टेस्ट तक पास कराने तक लेकर जा रहे हैं तो सबसे पहले जीटीडी टेस्ट होता क्या है तो ग्लूकोस टॉलरेंस टेस्ट जो है ये आपके शरीर की शुगर को इस्तमाल करने की शमता का सबसे बेस्ट मापदंड है एक गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट ह क्या आपको diabetes है या नहीं ये समझने के लिए क्या आपके शरीर में insulin resistance है या नहीं ये समझने के लिए इसलिए करना क्या होता है तो पूरी रात के dinner के बाद कुछ ना खाते हुए सुबह खाली पेट हम patient को lab में या clinic में बुलाते हैं उनकी खाली पेट की शुगर दिखी जाती है जो की baseline शुगर मानी जाती है फिर उन्हें 75 gram glucose पानी में मिला करके पिला दिया जाता है और ये 75 gram glucose मिलाने के बाद में क्या होना चाहिए उनकी शुगर बहुत बढ़ जानी चाहिए ये हम एक और दो गंटे के बाद के उनकी बही तो 75 gram glucose लेने के बाद भी उनकी ब्लड शुगर नहीं बढ़ती है मतलब उनका glucose tolerance एकदम से नॉर्मल आता है और वो GTT test पास हो जाते हैं तो ये ऐसे ही GTT test पास हुए एक पालनबूर के patient की हम कहानी या पर देखते हैं जिनने अभी अभी पता चला था diabetes के बारे में क्य क्योंकि उन्हें बहुत जादा प्यास लगना, भूक लगना, सरदर्थ, कमजूरी ऐसी तकलीफ होती थी और वो डॉक्टर के पास गए उन्हें पता चला कि diabetes ये problem है उन्हें और उसके लिए उन्हें दवा लेने की सला दी गई पर वो वहाँ पर treatment nurse शुरू करते हुए वो म blood pressure भी थोड़ा सा पहले जादा रहता था, lower side में 95 तक चला जाता था, वो भी normal आ गया, पेट का गेरा, मतलब abdominal गर्त उनका बहुत जादा था, वो उन्होंने कम किया और ये सब करने की वज़े से उनका GTT test पास हुआ, मतलब की देखिए यहाँ पर report जो मैंने दी है, उनकी उसमे 75 gram glucose लेने के बाद में, जो उनकी शुगर fasting में 99 थी, वो दो गंटे के बाद में भ उनका खुद का शुरीर, उनकी शुगर को manage कर रहा है, और हम ये कह सकते हैं कि वो आज diabetes से बाहर आ चुके हैं, अच्छा ये जर्नी, क्योंकि इन्हें नया नया पता चला था, diabetes का इन्होंने बहुत सारी दवा नी भी नहीं थी, ये जर्नी गोमती बेन ने सिर्फ और बड़ी achievement है, अगर आप भी इसी तरीके से जल्द से जल्द अपने diabetes से आजादी पाचाते हैं, diabetes के लिए अगर आप कोई दवाया ले रहे हैं और उससे आजादी चाते हैं, तो आप मादोबा के क्लिनिक जरूर आईए, और अगर आप पालनपूर या उसके आसपास के इला